हेलो एवरीवन, मेरा नाम है करण और आप ले रहे हैं englishgyan जो है बहुत आसान। तो इजी इंग्लिश के नए सेशन में आपका स्वागत है दोस्तों। आज का हमारा टॉपिक है presentation kaise den। तो चलिए जानते हैं। सबसे पहले हम समझते हैं कि presentation होती क्या है। वैसे presentation के बारे में तो आप जानते ही होंगे, लेकिन अगर आप हिंदी मीडियम बैकग्राउंड से हैं तो आपने speech के बारे में ज़रूर सुना होगा। वैसे speech वर्ड सुनते ही हमारे मन में दो तीन इमेजेस सबसे पहले आती हैं, जैसे नेता, 15 अगस्त, 26 जनवरी। स्कूल टाइम में 15 अगस्त और 26 जनवरी पर दी गई speech, ओ my God, आप सभी को याद होगी। हजारों की भीड़ के सामने एक अकेला, बेबस, लाचार और घबराया हुआ इंसान खड़ा होता था और सोच रहा होता था कि हे भगवान, आज बचा ले बस। मैं कसम खाता हूँ कि आज के बाद कभी 15 अगस्त और 26 जनवरी के दिन स्कूल नहीं आऊँगा। और वो कसम सिर्फ एक कसम नहीं होती थी दोस्तों, उस कसम को लोग निभाते थे। आजकल के कस्में वादे चाइनीज़ प्रोडक्ट्स की तरह हैं, चले तो चांद तक, ना चले तो शाम तक। चलिए मुद्दे पर आते हैं, presentation kaise den। अब यहाँ दो पॉइंट्स हैं। पहला, आप presentation kaise देते हैं। दूसरा, presentation कैसे देनी चाहिए। तो सबसे पहले बात करते हैं कि आप presentation kaise देते हैं। इसे एक एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लीजिए कोई आपसे ये जानना चाहता है कि आप अपना दिन कैसे स्पेंड करते हैं, आपका डेली रूटीन क्या है। तो जाहिर सी बात है आप बताएंगे कि सुबह इस टाइम मैं उठता हूँ, ब्रश करता हूँ, शावर लेता हूँ, नाश्ता करता हूँ और जो भी आपकी दिनचर्या होती है वो ब्ला ब्ला ब्ला। यह है पहला तरीका। इसमें आप किसी भी टॉपिक पर डायरेक्ट बोलना शुरू कर देते हैं। तरीका गलत नहीं है, बस थोड़ा कम असरदार है। अब बात करते हैं दूसरे तरीके की कि presentation kaise देनी चाहिए। अगर आप अपनी presentation को अच्छी तरीके से प्रेजेंट करना चाहते हैं तो आपको उसे तीन हिस्सों में डिवाइड करना होगा। सबसे पहला ओपनिंग पार्ट, दूसरा कंटेंट पार्ट। कंटेंट का मतलब होता है वो टॉपिक जिस पर आपको बोलना है। क्लोजिंग इसका थर्ड पॉइंट है। तो इसको एक एक करके समझते हैं। ओपनिंग पार्ट क्यों ज़रूरी होता है? Presentation का माहौल बनाने के लिए ओपनिंग पार्ट बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है और ओपनिंग का अच्छा होना आपके कॉन्फिडेंट होने की गारंटी होता है। ओपनिंग फॉर्मेट मैं आपके सामने ये दिखा देता हूँ। ये रहा आपका ओपनिंग फॉर्मेट।
उसके बाद में आता है कंटेंट। अगर आप पहली या दूसरी बार presentation दे रहे हैं तो अपने कंटेंट को पॉइंट वाइज एक दो तीन बनाकर बोल सकते हैं या लिख सकते हैं। और अगर आप presentation देते रहते हैं, आप हैबिचुअल हैं, तो आप इसे एज अ पैराग्राफ बोल सकते हैं। तीसरा पॉइंट है क्लोजिंग पॉइंट। क्लोजिंग बहुत आसान होती है दोस्तों, बस आपको एक लाइन बोलनी होती है जो आप अभी क्लोजिंग फॉर्मेट में देखेंगे। तो ये रहा आपका क्लोजिंग फॉर्मेट। सो फ्रेंड्स, अगर आपको आज का टॉपिक पसंद आया है तो चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Till then have a nice time guys.